हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल wah simple में।
अपने मोबाइल से नया वोटर आईडी कार्ड अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च बार में टाइप करना है वोटर हेल्पलाइन। इस तरह से आप टाइप करेंगे तो आपको वोटर हेल्पलाइन ये जो आपको एप्लीकेशन है ये सामने दिख जाएगा। मैंने इसको पहले से इंस्टॉल कर रखा है, अगर आपने इंस्टॉल नहीं किया तो आप इसको इंस्टॉल कर लें। लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, आप चाहें तो वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए सिंपली हम इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने चला आएगा। नीचे में आपको देखने को मिल रहा होगा एक्सप्लोर। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ वोटर सर्विसेज पे क्लिक कर देना है। वोटर सर्विस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा अप्लाई ऑनलाइन न्यू। तो सिंपली आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन इस पर क्लिक करना है। तो चलिए न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन पे हम क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ कंटिन्यू बटन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम कंटिन्यू पे क्लिक कर लेते हैं। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना स्टेट चूज़ कर लेना है। तो चलिए हम अपना स्टेट चूज़ कर लिए। उसके बाद आपको यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लेना है। उसके बाद आपका जो सभी विधानसभा होगा उस विधानसभा को आपको यहाँ पर चूज़ कर लेना है। उसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पर नेम ऑफ एप्लीकेंट आएगा, तो यहाँ पर आपको एप्लीकेंट का नाम डालना है कुछ इस तरह से, ठीक है। जो सभी आपका नाम होगा वो आपको टाइप कर देना है। उसके बाद जो आप नीचे देख पा रहे हो ये ऑटोमेटिकली हिंदी में हो जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद आपको यहाँ पर सरनेम डालना है। तो चलिए हम यहाँ पर सरनेम डाल देते हैं और यहाँ पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो ये जो सरनेम है वो ऑटोमेटिकली हिंदी में आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ चूज़ करना है। चलिए हमने डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर चूज़ किया और उसके बाद ओके बटन पे क्लिक किया। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका ईमेल आईडी और आपका mobile number, email ID optional है, आप चाहें तो इसको छोड़ भी सकते हैं वरना टाइप भी कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पर टाइप कर देते हैं, लेकिन ईमेल आईडी आप टाइप कर दीजिएगा तो आपको जो है वहाँ पर बेनिफिट मिलेगा। आपको किसी भी तरह का जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको मेल के थ्रू आपको भेज दिया जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर ईमेल आईडी फिल कर लेते हैं। ईमेल आईडी हमने फिल कर लिया है। उसके बाद सिंपली हमको क्या करना है, यहाँ पर अपना एक मोबाइल नंबर फिल करना है। मोबाइल नंबर हम यहाँ पर फिल कर लेते हैं। यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर ये जो आप देख पा रहे हो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है और इसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेना है। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे आपका हाउस नंबर पूछा जाएगा, तो अपना हाउस नंबर आप यहाँ पर टाइप करेंगे। उसके बाद स्ट्रीट जो लोकेलिटी होगा वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। तो चलिए हम वो भी यहाँ पर लिख देते हैं और फिर इसको आप नीचे क्लिक करेंगे। यहाँ पर हिंदी में ऑटोमेटिकली हो जाएगा। फिर आपको यहाँ पर अपने गांव का नाम लिखना है। मैं यहाँ पर अपने गांव का नाम लिखा। अब यहाँ पर जो आपको लगता है कि गलत है तो आप इसको अपने मोबाइल के कीबोर्ड से हिंदी कीबोर्ड में करके आप इसको सही तरीके से लिख सकते हो। अब यहाँ पर आपसे आपको पूछ रहा है कि इस आ, जो आपका एड्रेस जो आपने यहाँ पर दिया है तो इस एड्रेस में आप किस डेट से रह रहे हो, तो जन्म से ही है, रह रहे हैं, तो हम यहाँ पर 2001 यहाँ पर जल्दी से इसको लेके चलाएंगे। और यहाँ पर हमने अपना डेट चूज़ किया। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, अगर आप उसी सेम एड्रेस में भी रहते हैं जो आपका परमानेंट एड्रेस है तो आप इस पर टिक कर देंगे। मैं इस पर टिक कर देता हूँ। टिक करने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। तो चलिए नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ आपको अपने जो फादर का नाम यहाँ पर टाइप करना है इस तरह से। उसके बाद अपना लास्ट नेम फादर का, और यहाँ पर हिंदी ऑटोमेटिकली ले लेगा। जो यहाँ पर आप जिसका नाम देना चाहते हैं वो आप दे सकते हैं। ये फादर्स हैं तो फादर्स का यहाँ पर टाइप ऑफ रिलीजन में रहेगा। उसके बाद हम इसको ऑप्शनल है, इसको हम छोड़ देंगे। सिंपली नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप योर फोटोग्राफ, यहाँ से आप अपना फ़ोटो को डालेंगे। तो चलिए हम यहाँ से अपना फ़ोटो को डाल लेते हैं और इस तरह से इस फ़ोटो को हम अपने वोटर आईडी में डालेंगे ग्रुप करके। ये फ़ोटो हो चुका है। अब यहाँ पर टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट्स है, ये आपका एज प्रूफ है। तो एज प्रूफ के लिए आप बर्थ सर्टिफिकेट, मार्कशीट, उसके बाद इंडियन पासपोर्ट, जो सा भी आपको देना है आप दे सकते हैं। मैं यहाँ पर आधार दूंगा, इसमें अटैच कर दिए। उसके बाद यहाँ पर आपको एड्रेस प्रूफ देना है। तो एड्रेस प्रूफ में आप telephone bill, water bill, rent bill, electricity bill, gas bill, driving licence, India passport, जो सा भी आपके पास होगा वो आप दे दीजिएगा। यहाँ पर पासबुक है तो पासबुक हम सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद सिंपली हम नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद I am citizen of India a place my birth, तो यहाँ पर आप बिहार चूज़ कर लीजिएगा। आप जहाँ से भी होंगे वहाँ आप डाल दीजिएगा जो आपका पैलेस ऑफ बर्थ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर लीजिएगा। उसके बाद टाउन विलेज जो सा भी आपका होगा वो आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। तो चलिए हम यहाँ पर फिल कर लेते हैं। फिल करने के बाद आपको यहाँ पर टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पर पैलेस अपना डाल देना है। तो चलिए हम पैलेस भी यहाँ पर डाल देते हैं। पैलेस डालने के बाद फिर आपको ओके बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख पा रहे हो आज का डेट है। उसके बाद हम सिंपली क्या करेंगे, डन बटन पे क्लिक करेंगे। तो ये आपका पूरा डिटेल्स हो गया। इसको आप चेक कर लीजिए एक बार। चेक करने के बाद आप इसको सिंपली क्या कीजिए, कंफर्म बटन पे क्लिक कर लीजिए। थोड़ा सा प्रोसेस लेगा, थोड़ा सा टाइम लेगा। यहाँ पर ये आ रहे हैं आप, यहाँ पर थैंक यू ऑप्शन आ चुका है, योर रेफरेंस आईडी हमें मिल चुका है और यहाँ पर जो सक्सेसफुली है वो आपका voter id card online हो चुका है। ये जो रेफरेंस आईडी है इसको हम क्या करेंगे, इसको जो है इसको आपको सेव कर लेना है, ठीक है। इसको सेव कर लेना है ताकि आप फ्यूचर में कभी भी आप अपना जो स्टेटस चेक करना चाहो तो आप चेक कर सकते हो।
कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। हम लाते हैं ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए हर रोज़, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। और किसी भी तरह का सुझाव कमेंट में करना मत भूलिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और फ्रेश टॉपिक के साथ, तब तक के लिए विदा दीजिए। टेक केयर, बाय बाय।